नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। शारदीय नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। इसके साथ ही देवी माँ को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय भी किए जाते हैं। नौ दिन का व्रत, पूजा, हवन आदि तो किया ही जाता है। नवरात्र में माँ दुर्गा की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। कई लोग व्रत भी रखते हैं। इस नवरात्र यदि आप देवी माँ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो नवरात्र के दिनों में पान के पत्ते के कुछ सरल और अचूक उपाय जरूर करें। आइए जानते हैं वे कौन से सरल और अचूक उपाय हैं जो आपकी हर मनोकामना को जल्द ही पूरा करेंगे। पहला उपाय है, नवरात्रि में मंगलवार के दिन हनुमान जी के सामने पान के पत्ते पर सिंदूर से श्री राम लिखकर उन्हें अर्पित करें। अर्पित करते समय एक चीज़ का ध्यान रखें कि हनुमान जी के चरणों में ना रखें। यह उपाय आपके कार्यों में आ रही सभी अड़चनों को दूर करेगा और आपकी ज़िंदगी में सुख समृद्धि लाएगा। दूसरा उपाय है, गृह क्लेश हो रहा हो या कोई परेशानी घर में उत्पन्न हो रही हो, नवरात्र में नौ दिनों तक लगातार पान के पत्ते पर केसर रखकर दुर्गा स्तोत्र और दुर्गा जी की नामावली का पाठ करें। घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगेगा। बाद में इस पत्ते को किसी तुलसी के पेड़ के नीचे दबा दें, आपको जरूर फल मिलेगा। तीसरा उपाय है, नवरात्रि में सुबह ब्रह्म मुहूर्त में चार से छः बजे के बीच में माँ भुवनेश्वरी और सौभाग्य सुंदरी का ध्यान करें और पान के पत्ते की जड़ को घिसकर उसका तिलक करें। इस उपाय को करने से आपकी वाणी और खूबसूरती में वृद्धि होगी और आकर्षण में भी शक्ति की बढ़ोतरी होगी। अगला उपाय है, नवरात्र के शुरुआती पाँच दिनों में एक पान के पत्ते पर हीम लिखकर माँ दुर्गा को अर्पित करें। इसके बाद महानवमी के बाद उन पांच पान के पत्तों को अपने पैसे रखने वाली जगह पर रख दें। इस उपाय को करने से दरिद्रता और घोर आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलेगा तथा कर्ज में डूबे हुए लोग भी इससे उबर जाएंगे। अगला उपाय है, धन संबंधित कोई भी परेशानियां आ रही हों तो नवरात्रि में एक पान के पत्ते पर गुलाब की पंखुड़ियां रखकर मां दुर्गा को अर्पित करें। इससे धन के आगमन में सरलता आएगी और कर्ज से मुक्ति मिलेगी। नवरात्रि के मंगलवार के दिन एक साबुत पान का पत्ता लेकर उसमें लौंग और इलायची रखें, उसका बीड़ा बना लें। इसके बाद उस पान के पत्ते को लपेटकर एक लौंग से उसे सिल दें। हनुमान मंदिर में जाकर यह बीड़ा अर्पित कर दें। ध्यान रखें, हनुमान जी के चरणों में यह बीड़ा ना रखें।
कर्ज की समस्या से छुटकारा पाने के लिए यह बहुत ही अचूक उपाय है। कई सालों से यदि आपकी कोई ख्वाहिश अधूरी है और आप उसे पूरा करना चाह रहे हैं तो यह उपाय आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगा। पान के पत्ते पर दो लौंग रखकर दोनों हाथों से जल में प्रवाहित कर दें। ध्यान रखें, बहते हुए जल में प्रभावित करें। अगर बहता हुआ जल आपके पास नहीं उपलब्ध है तो तुलसी के पेड़ के नीचे मिट्टी में इसे दबा दें। जितनी भी पुरानी इच्छा होगी वो जल्द से जल्द पूरी हो जाएगी। अगला है, नौकरी में प्रमोशन या व्यापार में बढ़ोतरी में अड़चने आ रही हैं तो नवरात्रि में ये उपाय जरूर करें। पान के पत्ते के दोनों तरफ सरसों का तेल लगाएं और इसे माँ दुर्गा को अर्पित करें। इसके बाद पान के पत्ते को अपने सिर पर रखकर सो जाएं। अगले दिन सुबह उठकर पान के पत्ते को किसी दुर्गा मंदिर के पीछे रखाएं। अगर दुर्गा मंदिर नहीं है तो कोई अन्य माता का मंदिर हो उसी के पीछे रखाएं। सभी बाधाएं दूर होंगी, वह कार्य में प्रगति भी आएगी। अगला उपाय, व्यापार में सफलता प्राप्त करने के लिए नवरात्र में नौ दिनों तक एक ही समय पर पान का बीड़ा माँ दुर्गा के मंदिर में जाकर के चढ़ाएं। आपको व्यापार में जरूर लाभ होगा। ध्यान रहे कि हर दिन एक ही निश्चित समय पर पान का बीड़ा चढ़ाएं, अन्यथा लाभ नहीं मिलेगा। धन्यवाद।